हनवान जी ने बोला शर्त है मैं भीना वक्ती-वक्ती के रहनी सकता है तो यह भगवान श्री केशि Ny बोले इना लडाई होगी यह कि सठ संग होगा उस ने बोला शर्त है यह जोजो तो हमारे राम जी-पिमार को लडाई के बीच में भी ज्लान देते थे इसलिए अर्जुन के नाम, करत का नाम कपी धोज रखा गया, कहते हैं कि अर्जुन का तो बहाना था, बगवान कृष्ण ने गीता तो हनुमान जी को सुनाना था, अर्जुन का तो बहाना था, बगवान कृष्ण ने गीता तो हनुमान जी को सुनाना था, अब धोजा में ज लेकिन अर्जुन जब तीर चलाता था, तो करण करत तीन चार कदम पीछे चला जाता था, तो अर्जुन भगवान को बोलता था, नीचे देखो, हमारा रत नहीं हिल रहा, भगवान बोलते थे नीचे नहीं उपर देखो, तुम उपर इसलिए हो रत के, क्योंकि तुम्हारे उपर कोई और है तुम उपर इसलिए हो क्योंकि तुम्हारे उपर कोई और है कभी-कभी लोगों को भरम हो जाता है कि हमारा रत हमारी वज़ा से नहीं हिल रहा तो ये भरम कभी ना आए ये gratitude हमेशा रहे कि आप सफल इसलिए हो क्योंकि वो उपर है पहले आप क्यों नहीं उतरते वह सिन बोला पहले तू उतर अरजन को रत से उतारा गया भगवान कृष्ण ने खु़ रत से उतरे तिर तीसरे में हरमान जी को इशारा किया कि आप का रोल समाब्त है जब हरमान जी उतरे तो कहते हैं रत हुमें आग लगती रत धूं-धूं करके जल गया और जुने बोला रत कैसे जल गया बोला जल तो बहुत पहले चल चुका था ये तो बचा रखा था उसमें रत तो तेरा बहुत पहले जल गया था ये तो तो जिंदगी में हमेशा याद रखियेगा कि आप जबी भी संपधा प्राप्त करें, पैसा बनाएं आगे बड़ें, TSS के अंदर जिंदगी बनाएं तो कभी भी आंकार की भावना अपने अंदर मता आने देना है, बड़े बड़े लोगों को डुगो दिया बस समझ में आ रही है तो बोले हाँ Are you getting my point? Yes or no?